जब भी हम साइकोलॉजिकल आर्किटाइप की बात करते हैं तो हम सिंपली बाइनरी टर्म का यूज करते हैं, जैसे टाइप ए और टाइप बी, या फिर जैसे इंट्रोवर्ट या एक्सट्रोवर्ट। लेकिन आप इस बात को जान लो कि इस दुनिया में कुछ भी ब्लैक एंड व्हाइट नहीं होता है, और खास तौर से मेल पर्सनालिटी में। कुछ समय पहले तक लोग सिर्फ दो पर्सनालिटी टाइप्स को जानते थे, एक अल्फा मेल और दूसरी बीटा मेल। लेकिन जैसे जैसे मेल साइकोलॉजी पर रिसर्च हुई तो कई सारी मेल पर्सनालिटी निकल कर सामने आई, जिसमें से एक मेल पर्सनालिटी थी हमारी sigma male. Sigma male personality अब तक की बाकी पर्सनालिटी से बहुत ज्यादा बोल्ड, शार्प और स्मार्ट थी। आज इस वीडियो में हम sigma male पर्सनालिटी को समझने की कोशिश करेंगे। Sigma male पर्सनालिटी के लोग एक गैंगस्टर की तरह अपनी लाइफ जीते हैं। उनको इस दुनिया में किसी चीज से डर नहीं लगता है, उनको कोई सोसाइटी वोसाइटी के रूल की परवाह नहीं है, उनको जो लगता है वो स्टेट वही करते हैं। ये आगे आगे चलते हैं, फिर झुंड इनको फॉलो करता है। ये कम बोलते हैं लेकिन जितना बोलते हैं वो काम का ही बोलते हैं। बाकी की मेल पर्सनालिटी इनके जैसा कूल, स्मार्ट और माचो बनना तो चाहती है लेकिन बन नहीं पाती है। इनका बिहेवियर थोड़ा रूड भी होता है, पर हर किसी के लिए नहीं। sigma male बाहर से बहुत कड़क होते हैं लेकिन अंदर से उतने ही सॉफ्ट होते हैं। इनकी मोहल्ले में एक गैंगस्टर की तरह इमेज होती है क्योंकि ये हर काम को बड़ा ही करते हैं। अगर ये लड़ाई करेंगे तो वो भी नेक्स्ट लेवल लड़ाई करेंगे कि पूरे मोहल्ले को पता चल जाएगा कि इनका किसी से झगड़ा हुआ है। अगर ये किसी से प्यार भी करेंगे तो नेक्स्ट लेवल ही करेंगे, पूरा गांव बस इन्हें देखते ही रह जाएगा। sigma male का स्वभाव कुछ ऐसा होता है कि कोई इनके अगेंस्ट नहीं जा सकता है, और अगर गलती से भी कोई sigma male के अगेंस्ट जाने की कोशिश करता है तो उसे उसका अंजाम भुगतना पड़ता है। ऐसा बहुत बार देखा गया है, जिस भी बंदे ने sigma male के अगेंस्ट जाने की कोशिश करी है आखिर में उसे sigma male के आगे झुकना ही पड़ा है। sigma male की बहुत ही स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी होती है, एक पत्थर की तरह। अगर कोई पत्थर से टकराने की कोशिश करता है तो उसका हाल बुरा ही होता है। sigma male अपने अंदर हजारों दर्द सहकर भी बाहर से इतने स्ट्रॉन्ग होते हैं कि इनसे टकराने का मतलब खतरे से मोल लेना होता है। हजार बीटा मेल के झुंड के सामने एक sigma male ही काफी होता है। इनकी पर्सनालिटी इतनी स्ट्रांग होती है। sigma male बहुत ही फोकस किस्म के इंसान होते हैं। ये लोग अगर एक बार किसी चीज पर फोकस कर लेते हैं तो उन्हें डिस्ट्रैक्ट कर पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होता है। अब वो चीज अच्छी हो या बुरी हो, एक बार इन्होंने अगर ठान लिया कि वो चीज को पाना है तो ये वो चीज को पाकर ही रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर इनको कोई लड़की पसंद आ गई है तो ये तब तक उस लड़की के पीछा नहीं छोड़ेंगे जब तक वो लड़की इनकी ना बन जाए। इनका सेल्फ एस्टीम बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए ये लोग वो काम भी बहुत आसानी से कर लेते हैं जो काम को करने में दूसरी मेल पर्सनालिटी बहुत ज़्यादा डरती है। लेकिन हर काम के पीछे कोई स्ट्रॉन्ग रीज़न होना चाहिए, क्योंकि फालतू के फिजूल काम में ये अपना टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करते हैं। अगर sigma male किसी जगह सही होते हैं तो वो उस चीज़ के लिए हमेशा खड़े रहेंगे, चाहे उससे इनका लॉस ही क्यों ना हो रहा हो। बहुत से मेल पर्सनालिटी को अपना स्टैंड लेते ही नहीं आता है, लेकिन sigma male अपने हक के लिए हमेशा खड़े रहते हैं, और सिर्फ अपने हक के लिए नहीं बल्कि दूसरों के हक के लिए भी ये लोग लड़ते हैं, चाहे पूरी दुनिया इनके अपोजिट क्यों ना चली जाए। अगर ये लोग किसी जगह सही है तो वो अपने हक के लिए मरते दम तक लड़ते रहेंगे।
Sigma male कभी भी फालतू की बकबक नहीं करते हैं, वो सिर्फ मीनिंगफुल टॉक करते हैं। इससे लोगों को लगता है कि ये लोग इंट्रोवर्ट है, जबकि रीजन ये है कि sigma male फालतू की चुगली करने में, इसकी उसकी बुराई करने में इंटरेस्टेड नहीं होते हैं। इसलिए जहाँ भी नॉनसेंस बकबक चल रही होती है ये वहाँ अपना मुंह बंद ही रखते हैं और लोगों को लगता है कि ये इंट्रोवर्ट है इसलिए चुपचाप खड़े हैं। आप sigma male से लॉजिकल और मीनिंगफुल चीज पर दिन भर बात कर लो, वो इतना बोलेंगे कि लोग सुनते सुनते थक जाएंगे, लेकिन इलॉजिकल और मीनिंगलेस टॉक sigma मेल्स को अट्रैक्ट नहीं करती है। इनकी पर्सनालिटी में ही नहीं है फालतू की नॉनसेंस बकबक करना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर तुम्हें लगता है कि मेरा काम अच्छा है और मुझे तुम सपोर्ट करना चाहते हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर देर किस बात की यार, सब्सक्राइब कर लेना।